क्या आप जानते हैं कि जो गेहूं का आटा है, जिससे हमारा रोज का आटा गुथता है, रोटियां बनती हैं, उस आटे को हम कुछ चीज़ों का मिश्रण करके कई गुना हेल्दी बना सकते हैं, कई गुना स्वास्थ्यवर्धक बना सकते हैं। इसीलिए मुझे इस वीडियो को बनाने की जरूरत पड़ी कि विंटर्स का टाइम है, कड़ाके की सर्दी पड़ रही है नैनीताल में, चाहे देश भर में पड़ रही है इस वक्त। हम आज के आटे में एक मिलाएंगे मडुआ, जिसको फिंगर मिलेट भी बोलते हैं, मिलाएंगे फ्लैक्स सीड्स, अलसी मतलब कसूरी मेथी, और मिलाएंगे चने का आटा। इन सब के मिश्रण से ये आटा इतना ज़्यादा हेल्दी हो जाती है, आपकी जो बोन्स हैं इतनी ज़्यादा मजबूत हो जाएंगी, डाइजेस्टिव हेल्थ आपकी इतनी बढ़िया हो जाएगी और ठंड से भी आपकी ये रक्षा करेगा कड़ाके की सर्दी में। चलिए आइए देखिए किस तरीके से हम इसको हमने इसकी तैयारियां करी हुई हैं और किस तरीके से आटा गूंथता है, गूंदा जाता है। चलिए आइए देखते हैं। तो ये है कुछ आटा गूंथने की तैयारी हमारी। आटा जब भी आप गूंथ रहे हो, आप इस तरह का पैन एक रख लें अपने पास, एक पानी का ग्लास भरा हुआ रख लें। यहाँ देखते हैं हम फेनुग्रीक हमारी थोड़ा सा गर्म कर लें और इसके मोटे मोटे जो टुकड़े हैं इस तरीके के ये निकाल लें, जिससे इसकी नमी गायब हो जाए। बहुत ही बढ़िया चीज़ है डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए, इंटेस्टाइनल हेल्थ के लिए, हेयर फॉल को रोकती है, फाइबर है, डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा रखती है, कई फ़ायदे हैं इसके। आप जब भी जाड़ों में आटा गूंद रहे हों इसे ज़रूर डालें। ये हमने गेहूं के आटे में कसूरी मेथी इस तरीके से डाल दी है। अब नंबर आता है जो वो आता है फ्लैक्स सीड्स का। फ्लैक्स सीड्स इस तरीके से आप अलसी के बीज हल्का सा ब्राउन कर लें और इस तरह का पेस्ट बना लें पाउडर, और एक स्पून अलसी का पाउडर भी इसमें डाल दें। अलसी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, बहुत ही हेल्दी चीज़ है। आपके ब्लड क्लॉट्स तक को, आपके ब्रेन की हेल्थ को बहुत बढ़िया रखता है, ब्लड क्लॉट्स तक को हटा सकता है, इतनी बढ़िया क्वालिटी है इसमें। अब डालेंगे हम मडुआ, जिसको फिंगर मिलेट भी कहते हैं। मडुए की एक क्वालिटी मैं आपको बताऊं, इसमें भी फाइबर होता है, इसलिए डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होता है। दो स्पून इसमें मडुआ मिलाते हैं। मडुआ जो मज्जा होता है ना हड्डी का, जो बोन डेंसिटी रिड्यूस हो जाती है आदमी की एक एज के साथ, तो उसको ये रिड्यूस नहीं होने देता मडुआ। तो फिंगर मिलेट इतनी गजब की चीज़ है, बहुत ज़बरदस्त इसमें कैल्शियम होता है बहुत ज़्यादा मात्रा में। तो देखिए हमने दो स्पून इतने आटे में मिला लिया। एक चीज़ और मिलाते हैं इसमें, वो देखिए। अब डाल रहे हैं हम इसमें चने का आटा। चना जो होता है ये दो स्पून हमने डाला है। देखिए एक स्पून पहले डाल दिया था, एक स्पून ये डाल दिया। अच्छे तरीके से मिला लेंगे। अब आटे को गूंथने की बारी होती है। चना में, चने के आटे में बहुत ज़्यादा आयरन होता है, तो इस तरह का अगर आप बनाएं मडुए का आटा, चने का आटा और ये, तो जो हड्डियां हैं आपकी दधीची की हड्डियां जैसी हो जाएंगी। अब आटा गूंथते हैं।
और आटे गूंदने के लिए एक चीज़ है, आप ठंडे पानी का ही इस्तेमाल करें हमेशा, चाहे कितना ही ठंडा हो रहा हो। इतना हेल्दी आटा, मज़ेदार, क्या क्या चीज़ें हैं यार दुनिया में। और जब इसकी रोटी बनती है, फूलती है ना, इतनी बढ़िया खुशबू आती है किचन में कि पूछिए मत। मूड भी चेंज कर देता है ये, इसकी खुशबू। ट्राई ज़रूर करिएगा इतनी चीज़ें मिला के, और इतना हेल्दी आटा पूछिए मत। इसके हेल्थ बेनिफिट देखने के लिए मैं अलग से मेथी को, कसूरी मेथी का, आ, मडुए का, चने का, फ्लैक्स सीड्स का, अलसी का, सबका अलग अलग विवरण जो है वो desc box में दूंगा, तो उसको ज़रूर आप देखें कि कितना हेल्दी ये आटा है। गेहूं का आटा जो अपना आप में खुद इसमें इतना बढ़िया फाइबर होता है कि डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए ये अच्छा होता है, डाइजेशन को बहुत अच्छा रखता है। इस तरह का पैन ज़रूर अपने पास रखें, पानी का ग्लास रखें जब भी आटा गूंद रहे हों। और आटा जब भी गूंदें मुलायम गूंदें, हार्ड ना गूंदें। उससे क्या होगा कि रोटी जिस शेप की भी जितनी पतली बनाना चाहते हैं आप उतनी पतली बन जाएंगी। अगर आटा मोटा गूंदेगा तो उससे रोटियां अच्छी बनती नहीं हैं। तो आटा गूंद के तैयार हो गया है, देखिए कितना बड़ा डो, वाह कितना अच्छा लग रहा है ये। तो इस तरीके से आप आटा गूंदें, विंटर्स हो या समर्स हो, तो देखें एक बार। हाँ, तो मैं कह रहा था विंटर्स हो समर्स हो, आप ये चीज़ें इसमें हमेशा इस्तेमाल करते हैं। विंटर्स में तो मज़ा ही आ जाता है। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है मेरा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching and keep watching. Thank you very much.